Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah for you.
जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे छठा नवरात्र माँ कात्यायनी पूजा विधि, शुभ मुहूर्त, भोग, मंत्र, रंग, व्रत कथा और साथ ही जानेंगे विवाह संबंधी बाधा दूर करने के एक महा उपाय के बारे में। इसलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। दोस्तों, चैत्र शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को छठा नवरात्रि व्रत किया जाता है। देवी दुर्गा के 9 रूपों में से छठा स्वरूप देवी कात्यायनी का है। देवी पुराण के अनुसार कात्यायन ऋषि के घर उनकी पुत्री के रूप में जन्म लेने के कारण ही इनका नाम कात्यायनी पड़ा। कहा जाता है कि जो भी भक्त नवरात्र के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा पूरे श्रद्धा भाव से करता है तो माता के आशीर्वाद से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इनकी पूजा के प्रभाव से कुंडली में विवाह योग मजबूत होते हैं और माँ कात्यायनी की भक्ति से मनुष्य को अर्थ, कर्म, काम, मोक्ष की प्राप्ति होती है। आइए बात करते हैं छठा नवरात्रि तिथि के बारे में। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि 2023 छठा नवरात्रि षष्ठी तिथि का व्रत 27 मार्च सोमवार को रखा जाएगा। षष्ठी तिथि प्रारंभ होगी 26 मार्च की शाम 4:32 पर। षष्ठी तिथि समाप्त होगी 27 मार्च शाम 5:27 पर। पूजा का अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर 12:08 से दोपहर 12:56। इस दिन आयुष्मान योग और सौभाग्य योग भी रहेगा। अब बात करते हैं माँ कात्यायनी स्वरूप के बारे में। दोस्तों, पौराणिक ग्रंथों के अनुसार कात्यायनी माता का रंग सोने की तरह सुनहरा और चमकदार है। माता रानी की 4 भुजाएं और माता सिंह पर सवार रहती हैं। माँ अपने एक हाथ में कमल का पुष्प धारण किए हुए हैं। माँ के 2 हाथ वर मुद्रा और अभय मुद्रा में हैं। माँ कात्यायनी अमोघ फलदायिनी है। भगवान कृष्ण को पति रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने इनकी पूजा की थी, इसलिए इन्हें ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी कहा जाता है। आइए जान लेते हैं माँ के पसंदीदा रंग व भोग के बारे में। दोस्तों, माँ कात्यायनी का पसंदीदा रंग लाल है। इस दिन भोग के रूप में माँ कात्यायनी को शहद पसंद है। नवरात्रि के छठे दिन माँ को शहद का भोग लगाना चाहिए। इससे आपकी आकर्षण शक्ति में वृद्धि होती है। अगर आप छठे नवरात्र पर पूजा के समय माँ कात्यायनी को शहद का भोग लगाते हैं और माँ को लाल रंग के पुष्प अर्पित करते हैं तो माँ प्रसन्न होकर सुख समृद्धि और निरोगी काया का वरदान देती है। इस दिन प्रसाद में शहद का प्रयोग करने से साधक को सुंदर रूप प्राप्त होता है। अब जान लेते हैं devi katyayani puja vidhi व मंत्र के बारे में। दोस्तों, नवरात्रि के छठे दिन प्रातः स्नान करने के बाद लाल या पीले रंग का वस्त्र धारण कर गंगा जल से पूजा स्थल को शुद्ध कर लें। अब प्रथम पूज्य गणेश जी व समस्त देवी देवताओं और देवी कात्यायनी का आवाहन कर हाथों में फूल लेकर माँ को प्रणाम कर उनका ध्यान करें। इसके बाद उन्हें पीले फल फूल, कच्ची हल्दी की गांठ, रोली सिंदूर और शहद अर्पित करें। अब धूप दीप जलाकर माँ की आरती करें। षष्ठी तिथि के दिन देवी कात्यायनी की पूजा में उनके मंत्र ओम देवी कात्यायनी नमः का 108 बार जाप करें। अब जान लेते हैं इस दिन किए जाने वाले उपाय के बारे में। दोस्तों, माँ कात्यायनी की पूजा विवाह योग हो चली कन्याओं के शीघ्र विवाह के लिए अद्भुत मानी जाती है। इनकी पूजा से मनचाहे विवाह की कामना पूरी होती है। षष्ठी तिथि यानी कि नवरात्र के छठे दिन माँ की पूजा के समय पीले वस्त्र धारण कर माँ के समक्ष दीपक जलाकर उन्हें पीले फूल व एक चुटकी लाल सिंदूर अर्पित करना चाहिए। इसके बाद माँ को हल्दी की 3 गांठ चढ़ाएं और देवी कात्यायनी नमः मंत्र का जाप करें। पूजा के बाद हल्दी की इन गांठों को अपने पास रख लें। इस उपाय को सच्ची श्रद्धा से करें। ऐसा करने से विवाह में आ रही परेशानियां माँ के आशीर्वाद से दूर होने लगेंगी। आइए जान लेते हैं इसकी कल्याणकारी कथा के बारे में। दोस्तों, पौराणिक कथा अनुसार जब महर्षि कात्यायन ने मां नवदुर्गा की कठिन तपस्या की, तब माता ने उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर उनकी पुत्री के रूप में उनके घर में जन्म लिया था। देवी दुर्गा का जन्म महर्षि कात्यायन के आश्रम में ही हुआ था। माँ का लालन पालन पोषण ऋषि कात्यायन ने ही किया था। माँ के जन्म लेने के बाद ही श्री देवी के नेत्र से देवी दुर्गा की उत्पत्ति हुई थी। देवी दुर्गा ने ऋषि कात्यायन के यहाँ आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी के दिन जन्म लिया था। माता के जन्म के बाद ऋषि कात्यायन ने अपनी पुत्री माँ दुर्गा की 3 दिनों तक पूजा की। देवी देवताओं को महिषासुर से छुटकारा दिलाने के लिए ही माँ कात्यायनी का अवतार हुआ। जय माता दी।